हेलो दोस्तों, आज एक सास बहु की मज़ेदार कहानी सुनेंगे इस मज़ेदार कहानी में मौरल सिक्षा भी है यदि इस कहानी को स्त्रिया मतलब नई दुलह इस्तमाल करें तो बहुत ही लापकारी होगा एक लड़की की नई नई शादी हुई वह अपने नई घर मतलब ससुराल में जैसे ही प्रवेश की उसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि उसकी सास हमेशा उसे हर बात में टोकती थी और कुछ ना कुछ उसके विरुद में बोलते रहती थी उसे अपने पिता का घर याद आने लगा हर पिता के समान उसका पिता भी उससे बहुत प्रेम करता था बच्पन से जवानी तक पिता ने अपने बेटी की सारी जरूरतों को पूरा किया और बहुत लाडों से अपनी बेटी को पाला था यह नई नविली दुलहन अपनी सास के इस रूखे वेवार के कारण परिशान हो गई और कई बार तो उसने अपनी सास को खरी खोटी सुना देती थी जिसके कारण घर में बड़ी ही असमंजस की परिस्तिती हो गई वह अपने पिता के घर लोटाई और रो रोकर पिता से कहने लगी पिता जी अब उस घर में नहीं जाऊंगी यहीं आपके पास रहूँगी यदि आप मना करेंगे तो मैं आत्महत्या कर लूँगी पिता समझदार थे पिता ने बेटी को दो दिन के बाद कहा बेटी यदि मैं तुमसे एक बार जैसा कहूँ क्या तू करने को तयार है यदि तू उसके बाद भी कहेगी कि तू उस घर में साथ रहना चाहती है तो कोई बात ने बेटी ने पिता से कहा कहिए लेकिन याद रखना यहाँ अंतिम बार होगा कि मैं उस घर में जाओंगी पिता ने कहा वहाँ जाकर जैसे ही तुमारी सास तुम्हें कुछ पुरा भला कहने लगे तभी तुम अपने मुह में एक कुला भर पानी ले लेना और तब तक मुह में पानी बरे रहना जब तक सासुमा बोलना बन ना कर दे और उसके बाद उस पानी के कुल्ले को नाली में थूख देना और फिर कुछ भी पलटकर मत कहना बेटी को कुछ समझ में नहीं आया लेकिन बेटी तयार हो गई बेटी ने ससुराल जाकर ऐसा ही किया जब भी शासु म मा कुछ कहना शुरू करती तूरन बहु मुँ में पानी भर लेती और बहुत देर तक भरी रहती धीरे धीरे कुछी दिन में सासु मा का वैवार इस बहु की प्रती नाम रहो गया वो सोचने लगी कितनी अच्छी बहु है पलट कर कोई जवाब नहीं देती और गुसा भी नह करने लगी और उसकी तारीफे करने लगी कुछ दिन में सासु मा का प्रेम भरा वैवार देखकर बहु भी अपनी सासु मा को मा की जैसा प्रेम करने लगी और दोनों खूब बाते करती साथ साथ घूमने और मार्केट और खरिदारी करने जाते कुछ दिनों के बाद इस जब पिता अपने घर वापस जाने लगी तब अपनी बेटी से कहा बिटिया चलो यदि तुम मेरे साथ चलना चाहती हो तो अपना समान पैक कर लो हम वापस चलेंगे तब बेटी ने कहा नहीं अब यही घर मेरा है मैं अपनी सासु माँ से बहुत ट्रेम करती हूँ और अब म केरी मा हैं पिता जी अपनी बेटी की इन बातों को सुनकर और सास बहु के अतूट प्रेम देखकर बहुत खुश हुए और बेटी को बहुत आशीश देकर खुशी-खुशी घर लोटाएं कहानी की सिक्षा प्रेम सब बातों को सह लेता है रिष्टे बनाना असान है निभान कठिन लेकिन जो रिष्टे निभाना जानते हैं वे ही लोग सही माइने में सच्चा प्रेम करते हैं आपने सास बहु की मज़ेद्यार कहाने से क्या सिक्षा पाई है कमेंट में जरूर लिखिए धन्यवाद